तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि kia sonet का ऑफिशियल डिज़ाइन सामने आ गया है, जिसमें हमें उसके Interior और एक्सटीरियर देखने को मिले हैं। ये इस साल शुरुआत में ऑटो एक्सपो में देखी गई थी पहली बार, और अब कंपनी ने इसके डिज़ाइंस भी लॉन्च कर दिए हैं ऑफिशियली, और ये उनकी वेबसाइट पे सात अगस्त को लॉन्च होने वाली है। हेलो दोस्तों, मैं हूँ रोहित और आप देख रहे हैं चैनल the TechWiz guy. तो इस वीडियो में मैं kia sonet के बारे में ही और डिटेल्स में बात करूँगा। तो जैसे कि आपको पता होगा कि किया ने इसके ऑफिशियल डिज़ाइन स्केचेस लॉन्च कर दिए हैं और हमको उसमें देखने को मिलते हैं इसके इंटीरियर्स और एक्सटीरियर्स। तो जो हमारी प्रोडक्शन रेडी किया है उसका ग्लोबल डेब्यू होने वाला है सेवन्थ अगस्त को, और ये होने वाला है कंपनी की वेबसाइट पे, जैसे कि आप हर जगह एडवर्टीजमेंट्स भी इनके देख सकते हैं। और ये उनका थर्ड प्रोडक्ट होने वाला है इस कंट्री में। पहला और दूसरा प्रोडक्ट था किया सेल्टॉस और किया कार्निवल।
तो अगर इसके हम डिज़ाइन की बात करते हैं तो डिज़ाइन में हमको ये काफ़ी बोल्ड लुक में गाड़ी दिख रही है और आप इसका देख सकते हैं सोनेट कॉन्सेप्ट जो कि हमारा प्रोडक्शन रेडी में भी आया है। तो आप देख सकते हैं कि इसको काफ़ी स्पोर्टी लुक दिया गया है। ये ऐसी कार से हमारे कम्पीट करने वाली है जैसे कि hyundai venue और हमारी मारुति सुजुकी ब्रेजा। तो ये ऐसी मतलब पावरफुल कार्स में आने वाली है। ये मतलब इसमें हमको एस यू वी लुक मिलने वाला है। और जैसे कि हम जानते हैं कि सोनेट में हमको टाइगर नॉच ग्रिल मिलेगी और हमें three D stepwell geometric mesh मिलेगा और इसमें प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स हैं, उसके साथ ही हमको डी आर एस भी मिलेगा। और जिसका फ्रंट बम्पर है वो काफ़ी मस्कुलर लगता है देखने में, और इसमें हमको साथ में L E D tail lamps भी मिलेंगे जो कि एक एल ई डी लाइट बार से कनेक्टेड है, जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं। और इसमें हमको ब्लैक ओ आर वी एम्स मिलने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं जो गाड़ी का लुक है, जैसे हमको ये रेड और ब्लैक देखने को मिल रहा है, तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। ऐसे ही हमको रेड और ब्लैक में ब्रेजा भी देखने को मिलती है, लेकिन ये, ये जो कार है ये कुछ अलग ही दिखती है। बात करें हम इसके इंटीरियर्स की, तो इंटीरियर्स में हमें इसमें देखने को मिलेगा एक ten point two five H D touch screen infotainment system, जो कि इसका बहुत बड़ा अट्रैक्शन होने वाला है, क्योंकि इस रेंज में इस कार के हिसाब से जो हमें इतनी बड़ी टच स्क्रीन मिलती है उसमें हमको काफ़ी सारे फीचर्स मिलेंगे। और आप देख सकते हैं कि इसकी जो एयर एयर कंडीशनर के वेंट्स हैं उनकी प्लेसिंग काफ़ी अच्छे से दी गई है, जिससे आपका मतलब कार जल्दी कूल हो सके और आपका ए सी भी इफेक्टिव हो। इसमें हमको साथ में जो इसके ए सी के वेंट्स हैं उसके किनारे हमको क्रोम का प्रीमियम टच भी मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं क्रोम की प्लेटिंग साइड में दी हुई है। और आप देख सकते हैं इसका जो स्टीयरिंग व्हील है उसमें मल्टी फंक्शन यूनिट दिया है, जैसे कि आप आजकल काफ़ी कार्स में देख सकते हैं। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स हमको देखने को मिल सकते हैं। और इसमें हमको सिक्स एयरबैग्स का ऑप्शन भी मिलेगा, जो कि इस रेंज की गाड़ियों में वैसे अवेलेबल नहीं होता है। तो ये सेफ्टी के हिसाब से भी काफ़ी अच्छी कार होने वाली है।
तो अब बात करते हैं गाड़ी की और मेन हाईलाइट की, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट होती है, गाड़ी का इंजन।
तो इंजन में हमको वैसे ही इंजन मिलने वाले हैं जैसे कि इंजन ऑप्शंस हमें hyundai Venue में मिलते हैं। इसमें हमें वन पॉइंट ज़ीरो लीटर का turbo G D I petrol engine मिलेगा। ये वन ट्वेंटी हॉर्स पावर तक प्रोड्यूस कर सकता है, साथ ही में one seventy two newton metre तक का टॉर्क। और दूसरा जो इंजन ऑप्शन है वो हमको मिलेगा one point two litre petrol engine जो कि तिरासी हॉर्स पावर प्रोड्यूस करेगा एक सौ चौदह न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ। और जो थर्ड इंजन ऑप्शन हमको इसमें मिलेगा वो होगा one point five litre diesel engine जो कि हंड्रेड हॉर्स पावर प्रोड्यूस करेगा दो सौ चालीस न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ। और अब बात करते हैं ट्रांसमिशन की, तो हमको इसमें मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के ऑप्शंस मिलेंगे। और मैनुअल में हमको इसमें इंटेलिजेंट मैनुअल ट्रांसमिशन मिल सकता है जो कि आपको नई कार्स में देखने को मिल सकता है, जैसा कि अभी जल्दी में Hyundai ने लॉन्च किया है। और उसी के साथ हमको इसका जो प्राइस है, जो कि और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, प्राइस हमको इसका कुछ सात से बारह लाख के बीच में हो सकता है। जैसा कि ये कम्पीट करने वाली है विटा vitara Brezza से, hyundai Venue से, टाटा नेक्सॉन से और Mahindra X U V three hundred से, और साथ ही में Ford EcoSport से भी। तो कंपनी कोशिश करेगी कि इसका प्राइस काफ़ी कॉम्पिटिटिव रखे, जैसे कि ये मार्केट को कैप्चर कर सके, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि इतने टाइम से कार की सेल्स रुकी हुई थी, तो अब कार्स की सेल में थोड़ा सा पुश आने लगा है और कार्स काफ़ी बिकने लगी हैं। तो हो सकता है कंपनी इस सिचुएशन का फ़ायदा उठाए, लेकिन अभी ये कार इतनी जल्दी मार्केट में अवेलेबल नहीं होगी। किया इसको कोशिश करेगा लॉन्च करने की कुछ फेस्टिव सीजन के अराउंड, जब ये आपको अवेलेबल होगी, लेकिन इसका लॉन्च अभी एक हफ्ते बाद होने वाला है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कुछ कमेंट्स हैं या आपके क्वेश्चंस हैं तो आप हमसे पूछ सकते हैं।